हाय गाइस, सो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए, जो भी FIRST SEMESTER के स्टूडेंट्स हो सभी के लिए इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, जो भी मैं बताता हूँ अच्छे से सुनना एंड सुनने के बाद वीडियो को अपने दोस्तों के साथ एक बार शेयर कर देना, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के द्वारा आप जाके प्लीज़ एक बार अपना जो भी नाम है, जिस भी सब्जेक्ट में आपका Notes चाहिए वो एक बार एनरोल कर देना, ताकि आपको हम लोग जो भी Notes अवेलेबल है या फिर आज से जो अवेलेबल होगा हम सीरियसली आपको वो भेज देंगे आपके ईमेल आईडी में, ठीक है। तो आपके साथ कांटेक्ट करवाया जाएगा, मतलब जो भी ऑपरेटर्स है वो कांटेक्ट करेंगे आपके साथ। आप प्लीज़ नीचे जाके उस फॉर्म को एक बार फिलअप कर लेना, ठीक है। अभी आते हैं डेट्स में, एग्जाम डेट्स में, ठीक है। तो देखिए Assam University से एक नोटिफिकेशन आया है जिसमें ये बताया गया है कि आपका जो इंटरनल मार्क एंट्री, आपका अटेंडेंस का मार्क एंट्री एंड आपका जो सबमिशन ऑफ एग्ज़ाम फीस है उसका डेट ऑलरेडी दे दे दिया गया है, ठीक है। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछेंगे कि हमारा तो रजिस्ट्रेशन हुआ ही नहीं है। तो देखो इस रजिस्ट्रेशन के बारे में भी Assam University के नोटिफिकेशन में मेंशन्ड है कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वो होगा जो कि आपका लॉगिन आईडी था। लॉगिन आईडी कौन सा, आपने जब रजिस्ट्रेशन किया था ड्यूरिंग the, मतलब आपका एडमिशन के बाद एक आपने रजिस्ट्रेशन किया था Assam University में, आपको भी पता है, ठीक है। तो उस रजिस्ट्रेशन के टाइम आपका जो लॉगिन आईडी था वो होगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एंड उस वक्त जो आपने पासवर्ड सेट किया था वो होगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर का आपका पासवर्ड, ठीक है। और वेबसाइट कौन सा है, वेबसाइट है मतलब Assam University dot N E P, उसमें जाके आपको मिल जाएगा, ठीक है। वो मैं बता दूंगा, नीचे लिंक दे दूंगा उसका, वो जाके जाके डायरेक्टली आप उधर से क्लिक करके आपका रजिस्ट्रेशन लॉगिन पे जा सकते हो। अभी आपका डेट्स कौन सा कौन सा है, तो देखो आपका इंटरनल मार्क एंट्री का डेट है फाइव फरवरी से लेकर टेन फरवरी तक, ठीक है। उसके बाद आपका अटेंडेंस का मार्क सेवन फरवरी से से लेकर ट्वेल्व फरवरी तक। तो ये जो इंटरनल मार्क एंट्री है एंड अटेंडेंस मार्क एंट्री, ये आपका नहीं है, ये कॉलेज करेगा। कॉलेज पाँच तारीख से लेकर दस तारीख के बीच में आपका इंटरनल मार्क्स एंट्री करेगा। उसके बाद आपका अगर कोई भी गलती होता है तो आप जाके एप्लीकेशन वगैरह दे सकते हो, इसलिए दो दिन का टाइम दिया गया है। उसके बाद सात तारीख से लेकर बारह तारीख तक आपका अटेंडेंस का मार्क एंट्री होगा एंड उसके बाद थर्टीन से लेकर सेवनटीन तक आप अपना जो भी एग्जामिनेशन फ़ीस है, आपका पेपर के मतलब हिसाब से जो भी एग्जामिनेशन फ़ीस रहेगा वो आप उधर पे जाके पे करोगे अपना पोर्टल पे जाके, Assam University रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे जाके, ठीक है। तो अगर किसी को भी दिक्कत होता है पे करने में तो हम तो है ही, वो हम कर देंगे, तब कोई टेंशन लेने का बात नहीं है, हम मतलब मैं और मेरा टीम वो करके दे देंगे, ठीक है। इसके साथ मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे कि आपका इंटरनल मार्क्स, आपका अटेंडेंस का मार्क्स और सबमिशन ऑफ एग्जामिनेशन फॉर्म हो रहा है सत्रह तारीख तक, तो आप समझ सकते हो कि कम से कम बाईस तारीख या फिर तेईस तारीख को आपका जो भी रूटीन है वो पब्लिश कर दिया जाएगा एंड आपका एग्ज़ाम जो है वो मार्च के फर्स्ट वीक पे स्टार्ट होगा।
मार्च के फर्स्ट वीक पे आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट होने जा रहा है, उससे पहले नहीं होगा। ये मतलब ऐसा नहीं है कि अचानक से हो गया। देखो ये मैंने पहले से पहले से जो वीडियो डाला था मैंने एग्जाम को एग्जाम के रिलेटेड, वो जाके एक बार देख लेना आप। उसमें मैंने जो जो बताया वो सब चीज़ें इधर पे हो रहा है, ठीक है। तो आपका एग्ज़ाम जो है वो मार्च के फर्स्ट वीक पे स्टार्ट होगा, इससे पहले नहीं होगा। आप अच्छे से पढ़ो एंड आप बस वो थर्टीन से सेवनटीन तक हमारे साथ कंटेक्ट कर लेना। हम आपका रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो भी है, एनरोलमेंट फ़ीस जो भी है वो पे करके आपको एकदम एग्ज़ाम के लिए रेडी करके दे देंगे। बाकी आपको जाके बस एग्ज़ाम पे बैठना है, ठीक है। तो आई होप वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव था। प्लीज़ वीडियो को एक बार शेयर कर देना दोस्तों के साथ। एंड सुबह सुबह वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा साउंड का इशू हो सकता है, प्लीज़ मतलब क्षमा कर देना एंड प्लीज़ वीडियो को एक बार लाइक कर देना। Thank you.